हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में अपन बात करेंगे एक ज़बरदस्त गवर्नमेंट जॉब अपडेट के बारे में। तो दोस्तों ये अपडेट निकल के आ रही है जूनियर असिस्टेंट के लिए आईआईटी कानपुर से दोस्तों। तो आईआईटी कानपुर में जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आई है और तो यहाँ पे बात कर लेते हैं टोटल कितनी वैकेंसी है। फ्रेंड्स टोटल यहाँ पे एक सौ उन्नीस वैकेंसी है, कैटेगरीज वाइज डिवाइड है, लेकिन दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको टोटल वैकेंसी बताई है, आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कैटेगरी वाइज भी अपनी वैकेंसी देख सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं अपन ऑनलाइन फॉर्म। तो फॉर्म कब से स्टार्ट है और लास्ट डेट कब है, तो बात कर लेते हैं। इसके ऑनलाइन फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं 10 नवंबर से ये फॉर्म भरना, 10 अक्टूबर से ये फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके थे और 9 नवंबर इनकी लास्ट डेट है फ्रेंड्स। तो आप फॉर्म भर दो। अब नेक्स्ट आगे बात करते हैं फॉर्म फ़ी के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे फॉर्म फ़ी है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सात सौ रुपये है, ठीक है, और S C S T P H और फीमेल के लिए यहाँ पे जीरो रुपये फॉर्म फीस है। तो आप फॉर्म भर सकते हैं। इस वैकेंसी में कंपटीशन काफ़ी कम रहने वाला है, एक सौ उन्नीस पोस्ट हैं, तो आप अगर अच्छे से मेहनत करो तो सिलेक्शन लिया जा सकता है। आगे बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो यहाँ पे एज लिमिट के बारे में बात करें तो जनरल के लिए इक्कीस से तीस साल है, ठीक है, जनरल के लिए इक्कीस से तीस साल है और ये एज काउंट होगी नौ नवंबर 2022 तक। आपकी उम्र इक्कीस साल होनी चाहिए और इस, और मतलब लास्ट उम्र तीस साल होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और अपन बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन के बारे में। तो ओबीसी को तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी तीन साल, एससी और एसटी को यहाँ पे पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। आगे बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो अगर आपने यहाँ पे कोई भी बैचलर डिग्री की हो, बीए, बीएससी, ठीक है, तो आप फॉर्म भर सक फॉर्म भर सकते हैं। एक्स्ट्रा आपको बस थोड़ा मतलब कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो यहाँ पे जनरल अवेयरनेस के बीस क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, मैथ्स के बीस क्वेश्चन आएंगे जिसमें अर्थमेटिक आएगी, यहाँ पे एडवांस मैथ नहीं आएगी इसमें। रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग के यहाँ पे बीस क्वेश्चन आएंगे और जी ये इंग्लिश की बात करें, इंग्लिश के चालीस क्वेश्चन आएंगे, जनरल इंग्लिश के चालीस क्वेश्चन आएंगे, सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ मार्क्स का ही पेपर होगा, ठीक है। और इसमें अगर पेपर में टाइम ड्यूरेशन की बात कर लें तो यहाँ पे 120 मिनट आपको पेपर सोल्व करने के लिए मिलेंगे, ठीक है, 120 मिनट, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, इन हैंड सैलरी के बारे में बात कर लेते हैं। तो आपकी सैलरी इसमें बत्तीस हज़ार से लेके बत्तीस हज़ार से लेके अस्सी हज़ार तक होगी आपकी सैलरी, अगर आपका कोई प्रमोशन नहीं होता हो तो। अगर प्रमोशन होगा तो आपकी सैलरी बढ़ जाएगी। अब बात कर लेते हैं मतलब स्टार्टिंग में कितनी सैलरी मिलेगी आपको। तो स्टार्टिंग में इसमें लगभग आपको बत्तीस हज़ार सैलरी मिलेगी, ठीक है। तो सैलरी काफ़ी अच्छी है, आप फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें।
अब बात कर लेते हैं ट्रेनिंग पीरियड की। तो इसमें एक साल का ट्रेनिंग पीरियड होगा, प्रोबेशन पीरियड होगा एक साल का। आपको इसमें काम सिखाया जाएगा, आपको कैसे काम करना है, क्या क्या काम करने हैं। और ये और अब बात कर लेते हैं जॉब प्रोफाइल की। तो दोस्तों इसमें ऑफिस से रिलेटेड काम होते हैं, अगर आपको किसी की सैलरी शीट बन, बनानी होती है और बहुत सारे काम होते हैं। iit Kanpur में आप जानते हो iit Kanpur यूपी में है और हर देश के हर जगह लगभग नौ से दस आईआईटी हैं। तो वहाँ पे आप क्लर्क जॉब है, ये क्लर्क की जॉब है एक तरीके से, तो आपको सैलरी शीट वगैरह बनाने का काम होता है। बात कर लेते हैं जॉब लोकेशन के बारे में। तो इसकी जॉब लोकेशन दोस्तों iit Kanpur में है और कानपुर आपको पता है यूपी में ये जॉब आपको करनी पड़ेगी। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला कोई भी नया वीडियो आपको गवर्नमेंट जॉब अपडेट से रिलेटेड मिल सके, तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाई वीडियो का। धन्यवाद दोस्तों।